आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि हम घर पे मक्खन कैसे बना सकते हैं और उसी से बनाएंगे एक बहुत ही मज़ेदार सा टोमेटो फ्लेवर्ड मक्खन। इसके लिए हमें चाहिए है फ्रेश dairy cream और एक अदद बोतल और बस, और कुछ भी नहीं चाहिए। मैंने यहाँ पे लिया है 200 grams का एक फ्रेश क्रीम का पैकेट, एक अदद शीशे की बोतल जो कि साफ़ सुथरी हो और उसका ढक्कन टाइटली पैक हो सकता हो। बस, आपकी जो फ्रेश क्रीम है वो रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए। बहुत ठंडी होगी तो फिर आपको काम ज़्यादा करना पड़ेगा। रूम टेम्परेचर पे होगी तो फटाफट से काम हो जाएगा। बस आप देखते जाइए कि कैसे होगा। इसको अच्छे से टाइट पैक कर देंगे और फिर ऐसे शेक करेंगे। किसी मशीन की आपको कोई भी ज़रूरत है ही नहीं। अब बस इस तरीके से हिलाते हुए मुझे हो गए हैं तीस सेकेंड्स और ये कुछ इस तरह की हुई है, यानी अभी काफ़ी पतली है। तो हम इसको दोबारा से बंद करेंगे और शेक करेंगे। एक मिनट हो गई है और ये देखिए अच्छी खासी गाढ़ी हो गई है। क्योंकि ये रूम टेम्परेचर पे थी तो बहुत जल्दी गाढ़ी होगी और बहुत जल्दी से फट भी जाएगी। बस ये गाढ़ी हो गई, फिर भी आप हिलाते ही रहिए। अचानक से आपको आवाज़ आ जाएगी पानी अलग होने की, यानी जो बटर मिल्क होता है वो अलग हो गया और मक्खन अलहदा हो गया। अब बटर मिल्क को हमें छान लेना है और इस तरीके से मक्खन हमारे हाथ आ जाएगा। लेकिन अभी मक्खन पूरा तैयार नहीं हुआ है। अभी इसके लिए हमें ये करना है कि एक प्याला लेंगे, उसमें ठंडा पानी डालेंगे और बर्फ़ भी डालेंगे। बर्फ़ को मैंने एक बैग में डाल के डाला है, क्योंकि जब हम इस तरीके से मक्खन डालते हैं तो बर्फ़ के बीच में से चुनना ज़रा सा मुश्किल हो जाता है। तो मैंने इस तरीके से बैग में ही रहने दिया है और पानी तो ठंडा हो ही गया। बस इसके अंदर जो बचा कुचा बटर मिल्क था वो अब इस तरीके से अलहदा हो जाता है। आप देख सकते हैं कि पानी जो है वो काफ़ी धुंधला हो गया और मक्खन जो है वो बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया। दो मिनट देखिए हिलाने में लगे और एक आध मिनट यहाँ पे लग गया। तीन मिनट में आपका मज़ेदार सा घर का बना हुआ फ्रेश मक्खन तैयार हो गया। आप चाहें तो बाज़ार से ख़रीदा हुआ मक्खन लेकर भी आगे की प्रोसेसिंग कर सकते हैं, लेकिन घर का बना हुआ जो मक्खन होता है, एक तो बनाने में मज़ा बहुत आता है और दूसरा ये कि ये फ्रिज में जाके हार्ड भी नहीं होता है। ठीक है, ये तैयार हो गया 70 grams मक्खन। और इसी के अंदर मैं डालूँगी 50 grams tomato paste, यानी कि चार बड़े चम्मच भर के जो गाढ़ा वाला Tomato paste होता है वो लेना है। एक टीस्पून है चीनी, एक चौथाई टीस्पून है नमक और काली मिर्चें और एक टीस्पून है Dried basil. आपके पास फ्रेश हो तो दो tbsp ले सकते हैं और दो tbsp मैंने लिया है Fresh parsley. ड्राइड हो तो आधी टीस्पून डाल सकते हैं।
अब ये करना है कि सारी चीज़ों को मक्खन के अंदर डाल के मिक्स करना है। और एक ज़रूरी चीज़ थी जो मैं भूल गई हूँ यहाँ पे डालना, वो था एक छोटा जवा लहसुन का और उसको ग्रेट करके डालना था। मैं इत्तेफाक से यहाँ भूल गई हूँ और अगर आप भूल जाएँ तो क्या कर सकते हैं वो भी आगे चल के मैं आपको दिखाऊंगी। अब इस तरीके से एक क्लिन फिल्म का टुकड़ा लेंगे, उसके ऊपर ये मक्खन डालेंगे और इसको जो शेप आपको पसंद हो उस शेप में आप इसको फोल्ड कर देंगे। स्क्वायर या लंबा या सिलेंडर शेप में कोई सा भी शेप दे दीजिए और फिर इसको पैक करके एक आध घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देंगे ताकि थोड़ा सा फर्म हो जाए और हार्ड तो ये बिल्कुल भी नहीं होगा वैसे भी। अब तकरीबन देखिए मैं इसको रख देती हूँ और एक घंटे के बाद दिखाते हैं। ये अब एक घंटा हो गया है और ये बिल्कुल से थोड़ा सा फर्म हो गया है, लेकिन हार्ड बिल्कुल नहीं होगा। आपको आगे चल के भी इसको फ्रिज में ही रखना है, ठीक है। आप चाहें तो इसको एज़ it is bread पे लगा के खा सकते हैं, नहीं तो आप चिकन के अंदर मिक्स करके बहुत ही अच्छा सा चिकन सैंडविच का मसाला तैयार कर सकते हैं, या फिर जो बिल्कुल नमक और काली मिर्च डाल के ग्रिल करते हैं उसके ऊपर डाल के भी खा सकते हैं। बहुत ही मज़े का ये तैयार होता है। जब आप एक दफ़ा बनाएंगे तो फिर जान पाएंगे कि कितनी मज़े की चीज़ आपके हाथ लगी है। आप चाहें तो सिर्फ हर्ब्स के साथ भी बना सकते हैं, Tomato paste हटाकर, ठीक है। और ये देखिए दो दिन हो गए हैं, मैंने इसको बटर पेपर में ट्रांसफ़र कर दिया था। ये अभी भी सॉफ्ट है, ये डायरेक्टली फ्रिज से निकला हुआ ही है। मैंने सिर्फ एक टोस्ट किया हुआ ब्रेड का स्लाइस ले लिया, इसके ऊपर लगाया और जैसे कि मैंने बताया था कि मैं लहसुन डालना भूल गई थी, तो मैं यहाँ डाल दूँगी Garlic पाउडर। साथ में चाय के साथ सर्व करें। बहुत ही मज़े का टी टाइम स्नैक आपका तैयार हो गया। उम्मीद है रेसिपी अच्छी लगी होगी। चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो वो भी कर लीजिए। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।